तो कल मैंने एक सपना देखा, उसमें कुछ aliens आए मेरे पास और वो आके कहने लगे, यार हमने सुना है कि तू प्रूव करने वाला अर्थ एक hexagon है, मत कर, हमने देखा है ऊपर से अर्थ गोल है। तो मैंने उन्हें समझाया मेरे पास बहुत सारे facts हैं जिनसे मैं प्रूव कर सकता हूँ कि अर्थ एक hexagon है। तो मैं अभी वो सारे facts इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सबसे पहले जिन लोगों को नहीं पता है, ये एक hexagon है। hexagon में टोटल सेवन मेन पॉइंट्स होते हैं, छः कॉर्नर्स पर, एक सेंटर पर। और अर्थ में जितनी भी चीज़ें हैं वो सब सेवन पार्ट्स में डिवाइडेड है ताकि वो एक hexagon कंप्लीट कर सके। जैसे अर्थ पे टोटल continents कितने हैं? सेवन, हर पॉइंट के लिए एक। अर्थ पे टोटल सीज़ कितने हैं? सेवन, हर पॉइंट के लिए एक, ताकि वो सब एक hexagon कंप्लीट कर सके। अर्थ पे टोटल वंडर्स कितने हैं? सेवन, hexagon कंप्लीट करने के लिए। और सबसे इम्पॉर्टेंट, एक लाइट कितने कलर्स में डिवाइड होती है? सेवन, vibgyor. हम लोग को स्कूल से पढ़ा रहे हैं कि प्रिज्म से वाइट लाइट जाती है और सेवन कलर्स निकलते हैं। असली में टीचर हम लोग को गलत पढ़ा रहे हैं, उन लोग प्रिज्म को ट्रायंगल बना के दिखाते थे, पर प्रिज्म एक्चुअली में डायमंड है और डायमंड का रियल शेप hexagon है। और hexagon है तो उसके सेवन मेन पॉइंट्स है, इसलिए कलर सेवन पार्ट्स में डिवाइड होता है। ट्रायंगल से वो सेवन पार्ट्स में डिवाइड हो ही नहीं सकता। ट्रायंगल के टोटल चार ही मेन पॉइंट है, तीन कॉर्नर पे एक सेंटर पे। लेकिन टीचर लोग को उतने कॉन्फिडेंट नहीं है, उन लोग को डर लगता है कि उन लोग hexagon को कंफ्यूज करके पेंटागन बना देंगे, फिर सारे बच्चे लोग उन लोग को अनपढ़ समझने लगेंगे। तो इसलिए उन लोग ट्रायंगल बनाते हैं क्योंकि वो ईजी है hexagon से, लेकिन वहाँ पे एक्चुअली में hexagon होना चाहिए। तो वैसे ही स्पेस से लाइट आती है, अर्थ पे आती है, अर्थ hexagon है, इसलिए वो सेवन कलर्स में डिवाइड होती है। तो वैसे ही हर planet में वो डिफरेंट कलर्स में डिवाइड होती है। फॉर एग्जांपल मार्स अमीबा के शेप का है तो उसमें अनलिमिटेड पॉइंट्स है, तो वहाँ पे लाइट अनलिमिटेड कलर्स में डिवाइड होती है। तो वहाँ पे इतने सारे कलर्स हैं जो हम लोग ने कभी देखे ही नहीं है। जैसे यहाँ पे अगर हम लोग एप्पल खाएंगे तो रेड कलर करेगा, लेकिन अगर हम लोग वही एप्पल मार्स में आके खाएंगे तो रेड, ग्रीन, ब्लैक और बहुत सारे कलर का होगा जो हम लोग ने कभी देखे ही नहीं है। और कलर ब्लाइंड जैसी कोई चीज़ नहीं होती, दुनिया में कोई भी कलर ब्लाइंड नहीं होता। असली में हुआ क्या है, कुछ लोगों ने दिल से मान लिया है कि अर्थ राउंड है, इसलिए उन लोगों को कुछ कलर्स दिखने बंद हो गए हैं। और उन लोग वापस दिल से मान लें कि अर्थ hexagon है तो उन लोगों को सारे कलर्स दिखने लगेंगे। तो ऐसे ही अर्थ की सारी चीज़ें सेवन पार्ट्स में डिवाइडेड है, जिससे प्रूव होता है कि अर्थ एक hexagon है। और दुनिया के जो सारे बेस्ट प्लेयर्स हैं, बेकहम, रोनाल्डो, धोनी, ये सब सेवन नंबर की जर्सी पहनते हैं। ये लोग इसलिए नहीं पहनते क्योंकि इन लोग का लकी नंबर है, ये लोग इसलिए पहनते क्योंकि इन लोगों को पता है अर्थ एक hexagon है। इन लोग खाली बेस्ट प्लेयर्स नहीं, इन लोग स्मार्ट भी है, बस इन लोग बोलने से डरते हैं कि अर्थ एक hexagon है। पर मैं यहाँ पे खाली ये प्रूव करने नहीं आया कि अर्थ एक hexagon है, मैं ये भी प्रूव करने आया हूँ कि अर्थ गोल नहीं है। तो चलो नासा के हिसाब से मान लेते हैं कि दुनिया गोल है, ठीक है। तो ग्रेविटी के कॉन्सेप्ट के हिसाब से हम सब यहाँ पे नीचे होंगे, चिल कर रहे होंगे, और कोई ना कोई एक सी ऊपर की तरफ होगा। तो अगर दुनिया गोल होती तो ग्रेविटी के हिसाब से पानी पूरा नीचे आता और हम लोग सब डूब के मर जाते, लेकिन हम लोग नहीं मरे, तो इससे प्रूव होता है कि अर्थ गोल नहीं है।
और सेकेंड पॉइंट, हम लोग सब स्पेस में जा चुके हैं, नासा वाले लोग स्पेस में जाते रहते हैं, इसरो वाले लोग कुछ ना कुछ स्पेस में भेजते रहते हैं। 2017 में इसरो वालों ने 104 सैटेलाइट स्पेस में भेज दी थी, 104। मतलब इसरो वाले लोग कितने टैलेंटेड हैं। यहाँ पे हम लोग से चिप्स का खाली पैकेट डस्टबिन में नहीं फेंका जा रहा, इन्होंने 104 सैटेलाइट स्पेस में फेंक दिए, 104। और पक्का इसरो का कोई ना कोई साइंटिस्ट घर पे आके पेरेंट्स से मार खाया होगा, क्योंकि अब पेरेंट्स दिखाएंगे क्या, जो सैटेलाइट बनाई थी वो तो स्पेस में भेज दी। अगर मैंने कभी सैटेलाइट बनाई ना, मेरे पेरेंट्स स्पेस में भेजने ही नहीं देंगे, वो घर पे सजा के रखेंगे, जब भी गेस्ट आएंगे तो दिखाएंगे देखो हमारे लड़के ने ये बनाया। वो पूछेंगे ये करता क्या, वो जो भी करता है स्पेस में आके करता है, पर स्पेस में भेज देते तो आपको दिखाते क्या। तो पर पॉइंट ये है कि इसरो वालों ने 104 सैटेलाइट स्पेस में भेज दिए, ठीक है, और वो स्पेस में पहुंच गए। लेकिन अगर दुनिया गोल होती और पिछले एग्जाम्पल की तरह अगर ऊपर पानी होता तो पूरे रॉकेट बस पानी में चले जाते, और अगर पानी नहीं होता, खाली होता, तो सारे रॉकेट ऊपर जाते और टकरा के वापस नीचे आते और हम लोग सब मर गए होते 104 सैटेलाइट की वजह से। लेकिन हम लोग सब नहीं मरे, तो इससे प्रूव होता है कि दुनिया गोल नहीं है। लेकिन earth एक चपटा hexagon है और उससे स्पेस में आना एकदम ईजी है, क्योंकि ऊपर खुला हुआ है और सब लोग स्पेस में आराम से डायरेक्ट जा सकते हैं। तो इससे प्रूव होता है वापस कि earth एक hexagon है और earth गोल नहीं है। तो जब से मुझे पता चला है कि earth एक hexagon है, मुझे बहुत सारी नई नई रियलाइजेशंस होने लगी हैं। जैसे हम लोग को स्कूल से पढ़ाते आ रहे हैं कि earth जो है सन के अराउंड घूम रहा है, लगातार घूम रहा है। तो अभी हम लोग lockdown में थे और घर पे बैठे हुए थे, तो पूरा दिन हम लोग घर पे बैठे हुए हैं, कुछ काम नहीं है, कुछ कर नहीं रहे, पूरा दिन बस बेड पे बैठे रहते हैं, सोते रहते हैं, लेकिन फिर भी थक जाते हैं हम लोग। क्यों थक रहे हैं? क्योंकि earth जो है सन के अराउंड घूम रहा है। तो हम लोग घर में बैठे हुए हैं, पर हम लोग ने सन के अराउंड एक चक्कर लगा लिया तो आदमी थक ही जाएगा ना। उसके बाद जब भी हम किसी को बुलाते हैं या किसी दोस्त को बुलाते हैं या किसी को काम से बुलाते हैं तो फ़ोन पे बोलते हैं कि बस मैं पाँच मिनट में पहुंच रहा हूँ, लेकिन उन लोग फिर एक डेढ़ घंटे बाद आते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? असली में earth पे जो है ना, कोई भी इंसान अपनी मर्ज़ी से लेट नहीं होता। वो लोग घर से निकलते हैं कि पाँच मिनट दूर है, मैं पाँच मिनट में पहुंच जाऊँगा, तो वो फ़ोन पे बता देते हैं कि मैं पाँच मिनट में पहुंच जाऊँगा, लेकिन तब तक earth जो है ना सन के अराउंड घूम चुका होता है, तो डिस्टेंस दूर हो जाता है, तो इसलिए उन लोग लेट हो जाते हैं। और यही जब यही सारे रीजंस तुम ऑफिस और स्कूल में भी यूज़ कर सकते हो। जब lockdown के बाद ऑफिस और स्कूल्स खुलेंगे और तुम्हारा टीचर या बॉस पूछेगा कि लेट क्यों है, तो तुम लोग ये बता सकते हो कि मैं घर से निकला तब स्कूल या ऑफिस पाँच मिनट दूर था, लेकिन फिर earth सन के अराउंड थोड़ा सा घूम गया और ऑफिस या स्कूल दो किलोमीटर और दूर हो गया, तो इसलिए मैं लेट हो गया। फाइनली मैंने प्रूव कर दिया है कि earth एक hexagon है और उसके अलावा भी बहुत सारी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे दी है। पर कुछ लोग अभी भी सोच रहे होंगे कि ये बस कुछ भी बोल रहा है, तो मेरे पास और भी प्रूफ है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रूफ है कि मेरे पास फ़ोटो है और मैंने अपने एलियन दोस्त लोग को समझाया और उनसे फ़ोटो मंगाई, वो मान नहीं रहे थे, वो अभी भी बोल रहे थे कि earth गोल ही है। तो मैंने उन्हें समझाया कि बादलों की वजह से गोल लग रहा होगा, तुम थोड़ा दूर जाके फ़ोटो लो, hexagon ही रहेगा। तो उन्होंने दूर जाके फ़ोटो ली और मेरे पास एक्चुअल फ़ोटो है। तो असली में स्पेस से earth ऐसा दिखता है, एक hexagon है। और नासा वाले लोग आज तक हमसे झूठ बोलते हैं कि दुनिया गोल है, असली में earth गोल नहीं है।
और नासा वाले लोग झूठ इसलिए बोल रहे थे क्योंकि जब से उन्होंने दुनिया को बताया है कि दुनिया गोल है तो लोग गोल रोटी बनाने लगे और नासा वाले लोग को गोल रोटी बहुत पसंद है। तो उन लोग ने बस दुनिया से झूठ इसलिए बोला ताकि लोग hexagon रोटी ना बनाने लगे। तो मैं बस सबसे यही बोलूँगा कि तुम लोग को आज से पता चल गया कि earth एक hexagon है, तो आज से तुम लोग hexagon रोटी बनाओ ताकि हम लोग नासा वालों को जवाब दे सकें कि हमसे ऐसे झूठ नहीं बोलना चाहिए। और अगर तुम लोग को ये वीडियो पसंद आया है तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अगले वीडियो में प्रूव करने वाला हूँ कि चाँद जैसी कोई चीज़ नहीं है, चाँद एक होक्स है। Thank you.